Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों, अगर आप कोई competitive exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो दोस्तों आज हम आपके लिए कुछ ऐसे 10 क्वेश्चंस लेके आए हैं जो बहुत सारे इंटरव्यूज में पूछे गए हैं और आगे जाके भी पूछे जा सकते हैं। तो चलो फिर दोस्तों शुरू करते हैं कुछ ऐसे 10 क्वेश्चंस जो आपको कोई भी इंटरव्यू क्लियर करने में मदद करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन है जो हमने पिछले वीडियो में पूछा था, ऐसी कौन सी चीज़ है जो इंसान ले तो सकता है लेकिन किसी को दे नहीं सकता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है लाइफ यानी ज़िंदगी। तो बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर सही दिया। दोस्तों आपका नॉलेज सच में बढ़ रहा है, आप हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते रहो जिससे आपका नॉलेज और बढ़ेगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पहेली है, चार अक्षर का मेरा नाम टिमटिम तारे बनाना काम, शादी उत्सव या त्योहार सब जलाए बार बार। तो ये पहेली बहुत सारे exams में पूछी गई है दोस्तों, आपको इसका आंसर आना चाहिए। और दोस्तों इसका आंसर है फुलझड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो कौन सा आवाज़ है जो आपके अलावा सबको परेशान करती है? तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉमन सेंस का क्वेश्चन है दोस्तों, आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, आपने भी ये आवाज़ ज़रूर कभी ना कभी सुना होगा। तो दोस्तों इसका आंसर है खराटे की आवाज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंसान के खून में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट gk के ऊपर ये क्वेश्चन है, बहुत सारे exams में भी पूछा गया है। और दोस्तों इसका आंसर है यूरिक एसिड। तो इंसान के ब्लड में यूरिक एसिड पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बना पहाड़ों में घर सुंदर आना है तो आओ, धूप अंधेरा मेरे अंदर कहीं ना डर तुम जाओ। तो दोस्तों ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पहेली है, बहुत सारे exams में ये पूछे गई है। और इसका आंसर है दोस्तों गुफा यानी केव्स। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट gk का क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे exams में और इंटरव्यू में ये पूछा गया है, आपको इसका आंसर पता ही होना चाहिए। और दोस्तों इसका आंसर है पेरिस, जो कि फ्रांस यूरोप में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसा कब होता है जब आप लाल पे चलते हो और हरे पर रुक जाते हो? तो थोड़ा सा कॉमन सेंस का क्वेश्चन है दोस्तों, आपने भी ये चीज़ कभी ना कभी की रहेगी, आप इस पर जरूर सोचो। और दोस्तों इसका आंसर है जब आप तरबूज खाते हो यानी जब आप वाटरमेलन खाते हो। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स की शुरुआत किस देश में हुई थी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट gk का क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे exams में भी पूछा गया है। और दोस्तों इसका आंसर है कनाडा में, जो कि नॉर्थ अमेरिका में है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा पक्षी है जो अपने साथी के वियोग में अपने प्राण त्याग देता है? तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट generalknowledge के ऊपर क्वेश्चन है दोस्तों, आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। और दोस्तों इसका आंसर है सारस। तो दोस्तों आप इस पे और भी रिसर्च कर सकते हो, थोड़ा सा इंटरनेट पे ये वर्ड पर्टिकुलर वर्ड डाल के।
और दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है, वो कौन सी चीज़ है जो खरीदने पर काली, इस्तेमाल करने पर लाल और फेंकने पर सफ़ेद हो जाती है? तो दोस्तों इसका आंसर आपको पता होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के भेजो। अगले वीडियो में हम इसका आंसर देंगे और ये भी बताएंगे कि इसका किसने किसने आंसर सही दिया। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे 10 क्वेश्चन जो आपका दिमाग तेज करेंगे और आपको कोई भी इंटरव्यू क्रैक करने में मदद करेंगे। दोस्तों इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारे ऐसे gk के क्वेश्चंस, कॉमन सेंस के क्वेश्चंस और बहुत सारा generalknowledge शेयर किया है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके ये सारे वीडियोस देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो हमने आपके साथ कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी शेयर की है जिस पे आप काम करके घर बैठे अच्छे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। तो ये सारे वीडियोस आप हमारे वर्क फ्रॉम होम जॉब्स की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। तो दोस्तों हमारे वीडियोस देखते रहो, हमारे वीडियोस को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल पे। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग नॉलेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।